नमस्कार दोस्तों आप देख रहें श्लोग गार्डन ब्लाग और आज आप देख रहें मेरा एक अच्छा सा प्रोजेक्ट जिसमें आप फेरी गार्डन और उसके साथ सा टर्टल हाउस दोनों चीजे एक ही इसमें प्रोजेक्ट में दिखेगी तो यह वीडियो पूरा रहें तो इसका जो पानी है देने के बाद निकलना चाहिए गडर कि इसमें आउट्लिट दिया है दोस्तों यह हमारी गन रेडी हो गए सिलिकॉन की इससे हम ग्लास को यहां पॉट के साथ चिपकाएंगे अगया दोस्तों हमें इस साब से पहले हम ग्लास चिपका लेंगे तो इसे मैं यहां पर ग्लू लगाऊंगा सिलिकॉन और ग्लास जो है अच्छे थे यहां पकड़ लेगा दीख सकते हैं और एक चीच का ध्यान रखिए जैसे इसका काम होता है तो आप इसके नोजल में एक स्कूरू होता है कोई पी स्कूरू लीजिए उसको पाइट करके रखिए इससे ग्लू बाहर नहीं आएगा कि देखिए ग्लास है 11 इंच हाइट में मैं सेम पॉट के हिसाब से दिया हूँ कि व्यास आपको फिट ओफिट छिपप जाएगा कि एक बजू हो गई है ताब हम साइट के ग्लास लगाएंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करने वाला हूँ तो एक पार्ट रहेगा पानी का यहां में वाटर टैंक लगाऊंगा तोटा इसको तहरने के लिए नहाने के लिए और दुसरे साइट में रेत का सिस्टम रहेगा रेत रिवर सैंड और उसमें कुछ पत्थर और इसके ऊपर में एक उसके लिए एक हाउस बनाऊंगा इस क्लाच के तुपड़े को चिपका सब्सक्राइब कर देख लिए इसके अंदर आना चाहिए जैसे देख सकते हैं यह इतने पॉर्शन में ठीक है तो सिसाब से ही मुझे यह ग्लास के तुपड़े को चिपकाना है अब में बात आती है कि इसका वजंग एक तो उपर से पहले स्टाइल का पॉट है उसका वेट है उपर हमने ग्लास लगा है उसका वेट है अब हमें इसके अंदर में कुछ स्टोन डालना है तथा रिवर सांड डालना है यह सभी चीजे हम देसे जैसे वरेंगे तो इसका व हिसाब से यह तीन से चार पीस इत्ते सेम साइज में उसमें वेट में एड़ेस हो जाते हैं तो इसलिए आप इस सिंडर का इस्तमाल करिए और दूसरी बात बताता हूं जैसे थर्मागूल पीस है यह पैकिंग में आता है कोई बीची जम लेते हैं इलेक्रोनिक्स या कुछ इस थर्मागूल के पीस को आप नीचे के पोडिशन में डाल दीजिए और उपर से जो स्टोन होते हैं कुछ भी वो रखिए इससे क्या होता है इस थर्मागूल के पीस से उतना एरिया और कवर हो जाता है जिससे वेट याने ज्यादा बढ़ता नहीं है वेट कम रखने में हम इसकी साहीता ले सकते हैं हमारे पॉट का याने टटाइज हाऊस का वेट कम होना चाहिए इसलिए हमने खाले जगह में दर्मागूल कंद करने के लिए फिर भी इसके बीजबीश में जगह है तो इस जगह पर हम आप देख सकते हैं रिवर जो होती है रिवर संड उसमें चाहने के बाद बड़ा कंकर मिलता है दिखता है उस कंकर को हम इसके बीजबीश में आड़ करेंगे जिससे इसकी गयाप तबर हो जाएगी है हमारा पार्ट बिल्कुल क्लियर हो गया है देख सकते हैं अब हम इसे देखोरेट के लिए हमें जो जो चीजों की आवशकता है वह को मैं सजाओंगा इनको सापसूप करने के ज़रत नहीं रहती ज्यादा यह जो देख रहे हैं इसका बहुत ही कम रहता है और यह अब देख सकते हमारा वाटर टैंक और उसका ग्रास का स्ट्रक्चर हो गया है अब यह दूसरा स्ट्रक्चर आता है यहाँ पर हमने कुरा थर्माकूल का सिस्टम इसके उपर बिशा दिया है और यहाँ पर कुछ एक दो स्टोन रखे हैं जो आपको दिखाऊंगा जो हाइट में आपको बड़े दिखेंगे तो यह यह जो हमारी रेट है रेट के उपर उपर में थोड़े से दिखेंगे चट्टानों जैसे हम इस एरिया के उपर डालेंगे तो चलो रेट के सरफ चलते हैं देखें दोस्तों हमारा जो मोटा दान आए रेट का वो फाइला के हो गया है अब हम इसमें जो बारिक रेट होती है आपको दिखाता हूँ यह बारिक सैंड जोडिवर सैंड होती है इसको हम डालेंगे तो देखें दोस्तों हमारा रेट का भी स्टक्चर हो गया है घड़ा इधर रेट है इधर ग्रास और वाटर टैंक है तो अभी दोस्तों आप देख रहे हैं मैरा स्ट्रक्चर बंके रेडी है अब हम जो उपर से हमें एक पैकिंग का स्ट्क्चर देना है पहले माएं लकडे की इसमें गोड्य धूंगा फिर उसके उपर ग्लास लगाने माला हूं तो लकडे की गूट देने के लिए आप देख सकते यह बीडिंग है दो इंच के बीडिंग का माएं आप देख सकते हैं इस जीसाब से चारो थी वो बनाके रेडी है अंदर के साइट से भी दिखा देता हूं आपको इसको हम इसके उपर रखेंगे यह हो गया हमारा स्ट्रक्चर रेडी अब इसके उपर मैं यहाँ पर चार बूस लगाने माला हूँ एक दो तीन चार और इसके उपर ग्लास रखूंगा जो सेम यह जो पाशे में ग्लास था उपर भी पाशे में ग्लास आएगा जिससे यहां से एर सर्कुलेशन तो होती रहेगा और पूरा भी आपको दिखाई द प्रूद्धी प्याद दिखेगा जैसे रनेट उता प्लाक वाला उसकी सब्सक्राइब तो इसके लिए हर पूरा से उसकी घसाई कर लेते हैं और उसके बाद उसको अपला जाएगा कर दो कर दो कर दो कर दो ज्णाने के लिए जगे नहीं रेंगी तो हम इसे थोड़ा ऊपर रखेंगे तो इसके लिए न मिलें दीख सकते हैं कि आ इस पूर्शन मेंने यद extr को युठाने के लिए सब्सक्राइब करते हैं कि यह जो होल करते हैं मिवक्रों प्रिल करना है उस पोर्शन के उपर हमें थोड़ा पानी डालना है देख सकते हैं तो जब हम ड्रिलिंग करते हैं तो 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 तक कि घिर्षी ड्रिल वशिन पकड़िए जब तक के हम यहाँ पे पहुआ है खुर्ली किता तक टेस है इस नजना हुआ है शोडह इसे शलाधा को निए के संहे है chi तो प्रॉब्लिम नहीं देखिए रहा और ग्लास ग्लाचे तक नहीं हुआ है तो इसी तरह से आरषानी से आप अपने घर में भी लास को होल कर सकते हैं तो यह ग्लास का होल्डर है जिसमें हम ग्लास को सबसे पहले हम हमारा लट्रे का स्क्वेर है उपर का टाप उसके उपर और देख सकते हैं इससे मार्किंग कर ली है पूले सिस्क्रू की साहजता से इस हमें डालेंगे देख सकते हैं पर यहाँ पी करेंगे कि यह हो गया हमारा विल्कुल सॉलिड देखें कि व्रकेट लागा क्यों कि वह गया है अब इसके उपर ग्लास रखते हैं देखिए ग्लास भी सब्सक्राइब बैट रहा है और इसके ऊपर हमारे जो प्रकेट के उपर का ताप ता इसे प्ट कर देते हैं कि इसमें डबल बूश होते हैं देख सकते हैं दो वाइसर है एक वाइसर आता है नीचे इसके नीचे आता है और एक उपर से लगता है इस प्रकार सभी को फिट कर देंगे देखें दोस्तों यह होगा हमारा उपर का टॉप लगा के बहुत ही प्यारा है और इसमें जाने के लिए तो अब बारी आती इसके डेकोरेशन के लिए हमने इसमें क्या कर लगाने वाले तो आपको दिखाता हूँ यह देखिए यह टॉट वहोट बनाया है जो हम यहां जो वेट में बहुत हलका होता है इसको हम रखने वाले हैं तो इस मट्रियल का हम इस्तमाल हमारे प्रोट्रेक्स के हाउस में करेंगे बेकॉरेट के लिए है अगे आप हमारा प्यारा सब्सक्राइब बिल्कुल रेडी है बनके आखों में दिखाया है उसका अंदर का इंटेर डेकॉरेशन हमने कर दिया है उसका भी बनाया है वाटर टैंक सभी कुछ चीज़े लिए हो गई है अब जो उपरी हिस्सा है अब हम हमारे वाटर टैंक में पाने डालेंगे तो देखिए हमने हमारे टर्टल हाउस में लाइटिंग भी लगा दी है बहुत ही प्यारा लुक आ रहा है आप देख सकते हैं नाइट विव देखिए नाइट विव बहुत ही सुन्दर दीख रहा है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लिज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेर कीजे धन्यवाद स्ब्सक्राइब